हेलो दोस्तों श्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल सीट रिटी एंटी इस प्रेशन में और आज की इस वीडियो में मैं सीटेट और यूपी टेट के लिए सुसर स्टेडी के बहुत ही इंपर्टेंट को लेकर आई हूं जो पढ़िच्छा में हमीसा पूछे जाते हैं तो अगर आप मेरी चैनल पर नहीं है तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें और इसमें जितने ही क्वेश्चन है क्वेश्चन मैंने खुद से बनाया है औ और मैं बहुत सारे नोट्स भी इस चैनल पर डाल चुकी हूं उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दो कि और साड़े नोट्स मैंने खुद से बनाये हैं मैं भी CTD कई वार क्वालिफाई की हूं उसी नोट्स को पढ़के तो यह नोट्स आपके लिए बहुत ज्यादा 30 सितमबर को 21 मार्ज को संधिवार आतरी होते हैं क्वेश्चिन नुमेर बढ़ दूसरा है सबसे बड़ा दिन 21 जून Kan Sinnera प्रीथवी अपने अख्षपर जुकी हुई है सारे 23 डिग्री टीकर प्रीथवी अपने अख्षपर 28 डिग्री जुकी हुई है चौथा क्वेश्टिन में सिटोस्य निकटिबंध में गरी और सर्दी के तापमान में अंतर नहीं होता है तिस्ट रिजो होता है वहां पे गर्रूस्य के किया संतर आपको नहीं मिलेगा ये प्वेश्टि नाच पर पहुंचने वाले पहले वेच्ति कौन थे चाल पर पहुंचने वाले विक्ति नील आर्म स्ट्रॉंग थे उत्री दुरूप को दक्षनी दुरूप से मिलाने वाली काल्पनी क्रेखा क्या कहलाती है उत्री दुरूप को दक्षनी दुरूप से मिलाने वाली काल्पनी क्रेखा को अक्ष कहते हैं हम लोग प्रित्वी के किस गती के कारण दीन सलता है कि अंत्रिक्ष में जाने वाले पहले भारतिये थे अंत्रिक्ष में जाने वाले पहले भारतिये राकेश शर्मा थे, question number 10 है, जल्ड अमरू मध्य जोड़ता है, दो बरे जल भागो को, question number 11 है, समताप मंडल होता है, question number 12 है, अस्थल का एक संकरा भाग जो दो बरे अस्थल भागो को जोड़ता है, उसे क्या कहते हैं, उसको अस्थलीय संधी कहते हैं, अस्थल का दो शंकरा भाग जो बरे अस्थलीय भागो को जोड़ता है, उसे हम लोग अस्थल संधी कहते हैं, तेरा नंबर क्विश्चन है पानी का संकरा भाग जो दो बरी जल रास्यों को एक दूसरे से जोड़ता है उसे हम लोग जल संधी कहते हैं तो यहां पर क्विश्चन हमारा समप्त होता है यहां कोश्चन आपके यूपीटेट सीटेट के लिए बहुत जादा है तो अगर आप मेरे चैनल पर नए है या आप तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर ले और साथ में वेल आइकोन को प्रेस कर ले थाकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अप्लोड करूंगी तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें अपने दोस्तों को भी शेयर करें वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद